साथियों, देश के शहरों के विकास पर इतना अधिक फोकस, इतना बड़ा निवेश इसलिए किया जा रहा है, क्योंकि ये शहर आने वाले 25 साल में विक्सीद भारत के निर्मान को सुनिस्चित करने वाले हैं। यही अम्दाबाद, सूरद, बडोदा, बोपाल, इंदोर, जैपूर, यही सब हिंदुस्तान के 25 साल के भाग्य को गड़ने वाले हैं। इन निवेश सिर्फ कनेक्टिविटी तक सिमित नहीं हैं, बलकि दर्जन और शहरों में स्मार्ट सुविदाएं बन रही हैं। मुल सुविदाओं को सुधारा जा रहा है, मुख्य शहर के आसपास के इलागों सबब्स को विक्सित किया जा रहा है। ट्वीन सिटी का विकास कैसे होता है, गांधी नगर, एमदबाद इसका उत्तम उधारन है। आने वाले समय में, गुजरात में अनेक ट्वीन सिटी के विकास का आधार तैयार हो रहा है। अब तक हम चरम न्यूर्प न्यूजर्ची, न्यूर्प न्यूजर्ची, ट्वीन सिटी सुनता रहते थे, मेरा हिंदुस्तान पीछे नहीं रह सकता। और आप अपने आँखों के सामने देख सकते हैं, आमदाबाद गांदीनेगर का विकास, ट्वीन सिटी का वोड़ मोडेल, उसी प्रकास से हमारे नद्विक में आनन नडियात, उदर बरूच अंक्रेश्वर, वलसाड़ और वापी, सूरत और नवसारी, बडोदरा, हालोल कालोल, मोर्वी वाकानेर, और मैसाना कडी, ऐसे बहुत सारे ट्वीन सिटी, गुजरात की पहचान को और ससक्त करने वाले हैं, पुराने शहरों में सुधार, और उनके विस्तार पर फोकस के साथ-साथ, ऐसे नए शहरों का निर्मार भी किया जा रहा है, जो ग्लोबल बिजनेस डिमांड के अनुसार तयार हो रहे हैं, गिप सिटी भी इस प्रकार के प्लग और प्लेस वीदाओ वाले शहरों का बहुत उत्तम उदारन है,